Now students लेते हैं क्वेश्चन नंबर 35। कह रहा है derive the formula S is equals to U T plus half A T square where the symbols have usual meaning. Okay, तो बच्चों यहाँ पर कुछ लैंग्वेज वगैरह भी आपको लिखनी पड़ेगी, ठीक है, आप देख सकते हो, आपको एग्जाम में लिखना पड़ेगा। Consider body in motion start with initial velocity U, किस कोई बॉडी है और स्ट्रेट लाइन में मोशन हो रहा है, याद रखिएगा, उसकी इनिशियल वेलोसिटी यू है, ठीक, वो यूनिफॉर्मली एस्केलेटेड हो रही है, उसका यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन ए है, achieves a final velocity V and time T, यानी कि कोई बॉडी है उसकी इनिशियल वेलोसिटी यू है, you velocity से वो जा रही है बच्चों, okay students, so U velocity से जा रही है और after time T, after time T उसकी जो वेलोसिटी है वो कितनी हो जाती है वी, और यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन कितना है ए, और उसने कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, एस डिस्टेंस ट्रेवल किया इस टाइम इंटरवल, अ, टी में। ओके स्टूडेंट्स, तो S is equal to U T plus half A T square, ये इक्वेशन हमको लेके आनी है, सेकंड इक्वेशन ऑफ motion है। तो देखिए इसको किस तरीके से लेके आते हैं मैं आपको बताता हूँ, ध्यान दें बच्चे। देखिए <clears throat> सबसे पहला स्टेप इसमें आपको क्या करना है एग्जाम में, सबसे पहला स्टेप आपको एवरेज वेलोसिटी निकालनी है। क्या निकालनी है? एवरेज वेलोसिटी निकालनी है। सब लोग अपनी कॉपी में मेरे साथ साथ करेंगे। एवरेज वेलोसिटी निकालिए सबसे पहले कॉपी में। एवरेज वेलोसिटी कैसे निकालते हैं मैं आपको बता दूं, जब कोई बॉडी स्ट्रेट लाइन में motion कर रही होती है तो एवरेज वेलोसिटी कैसे निकालते हैं, initial velocity plus final velocity divided by two. Okay, तो इनिशियल वेलोसिटी यू है और फाइनल वेलोसिटी वी है डिवाइडेड बाय टू, ये आ गई आपकी एवरेज वेलोसिटी। ठीक, अब देखिए, अब आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, क्या आपने फॉर्मूला पढ़ा होगा, speed is equals to distance by time, speed is equals to distance by time. Okay students, तो इस फॉर्मूले में ये जो स्पीड है इसकी जगह अगर आप वेलोसिटी लिख दें तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक, पता है क्यों? क्योंकि motion स्ट्रेट लाइन में हो रहा है तो जो स्पीड होगी वही वेलो-, वेलोसिटी होगी। ठीक है, तो velocity is equals to distance by time. Okay students, distance by time. ठीक, अब मेरी बात ध्यान से सुनिए बच्चों, इस वेलोसिटी की जगह हम यूज़ करेंगे यहाँ पर एवरेज वेलोसिटी। क्या यूज़ करेंगे? Average velocity. Okay, average velocity. ठीक, तो यहाँ से डिस्टेंस क्या बनेगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करा दो, अगर मुझे डिस्टेंस निकालना है तो टाइम आके एवरेज वेलोसिटी मल्टीप्लाई कर देगा, यानी कि distance is equals to average velocity into time. Okay students, distance is equals to average velocity into time, ये हो गया। सबसे पहले तो आप अपनी कॉपी में इतना निकालिए, फिर मैं आपको आगे बताता हूँ क्या करना है। सबसे पहले तो ये फॉर्मूला इस तरीके से बना लीजिए डिस्टेंस का। देखो फॉर्मूला वही है, हमने जो एट्थ क्लास में पढ़ा था, distance is equals to speed into time होता है, होता है कि नहीं होता है? Distance is equals to speed into time, कुछ नहीं किया, distance is equals to speed की जगह एवरेज वेलोसिटी लिख दिया और टाइम बस, क्योंकि स्ट्रेट लाइन में जब बॉडी motion करती है, ठीक, तो जो उसकी स्पीड होती है वही उसका क्या होता है, वेलोसिटी होती है। ठीक, अब एवरेज शब्द क्यों लगा है, क्योंकि जब आप motion करते हो तो पूरे motion में एवरेज स्पीड कितनी उसकी आप बात करते हो, ठीक है ना, तो इसलिए हमने एवरेज स्पीड की जगह एवरेज वेलोसिटी लिखा हुआ है यहाँ पर। ओके, क्योंकि motion स्ट्रेट लाइन में हो रहा है तो जो वेलोसिटी है वही स्पीड है। ठीक, और एवरेज क्यों, क्योंकि पूरे जर्नी में आप एवरेज स्पीड या एवरेज वेलोसिटी की बात करते हो हमेशा, जब motion in straight line हो रहा होता है, तो ये क्लास में हमने पढ़ रखा है पहले से। ठीक, distance is equal to average velocity into time, इतना आ गया। ठीक, अब देखिए जरा, जब ये फॉर्मूला आपका यहाँ से आ गया स्टूडेंट्स, ओके, सो Distance is equals to average velocity into time, ठीक, इतना भी आपने कॉपी में नोट कर लिया होगा। ओके, सो अब देखिए बच्चों, ये आपका आया क्या, distance is equals to average velocity, average velocity into time, ये आ गया, ठीक है। अब ध्यान से सुनिए, डिस्टेंस को आप एस से दिखाते हो, यस सर। एवरेज वेलोसिटी अभी भी मैंने आपको निकाल के दिखाया था कितना था, u plus V by two, ठीक। वीडियो रिवर्स करके देखिए, आपने अपनी कॉपी में नोट किया होगा, एवरेज वेलोसिटी थी u plus V by two, ये हो गई एवरेज वेलोसिटी, ठीक। इनटू में टाइम, टाइम इंटरवल कितना है, टी है। ओके स्टूडेंट्स, अब हम क्या लिखेंगे, from first equation of motion, from first equation of motion v is equals to u plus a t. First equation of motion क्या होता है आपका, v is equals to u plus a t. तो इसमें हम ले जा, v की जगह हम क्या पुट करेंगे, u plus a t। चलिए पुट करते हैं। So s is equals to, देखिए ये वाला u तो ऐसे ही रहेगा और प्लस v की जगह हम क्या करने जा रहे हैं, u plus a t। So u plus a t whole divided by कितना है, टू है, इंटू में क्या है, t है। नेक्स्ट स्टेप में s is equals to, अब ध्यान दे बच्चे, u plus u कितना होता है, टू यू, जैसे x plus x two x होता है, वैसे u plus u कितना हो जाएगा, टू यू, ये लीजिए टू यू हो गया और प्लस ए टी और डिवाइडेड बाय कितना है, टू है इंटू टी है। ओके स्टूडेंट्स, ये ऐसा हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, ओके नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, इतना कॉपी करिए फिर मैं आपको नेक्स्ट स्टेप बताता हूँ। वीडियो पॉज करके कॉपी कर लें बच्चे, कॉपी कर लीजिए, वीडियो पॉज करके कॉपी कर लीजिए, कर लिया। अब देखिए जरा नेक्स्ट स्टेप में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से <clears throat> देखिए नेक्स्ट स्टेप में हम लोग ये जो t है, t को लाके मल्टीप्लाई करेंगे, पहले फर्स्ट टर्म में मल्टीप्लाई करेगा फिर सेकंड टर्म में मल्टीप्लाई करेगा। So s is equals to, ये t आएगा फर्स्ट टर्म में मल्टीप्लाई करेगा, टू you into T कितना होता है, two u t, so two u t और प्लस ये t आके सेकंड टर्म में मल्टीप्लाई करेगा, क्या आएगा, a into T और बाहर से t, t into t t square, so a t square whole divided by कितना हो गया, टू हो गया। ओके स्टूडेंट्स, ये हो गया। टी आके अंदर मल्टीप्लाई करेगा, two u into t, two u t और plus A T into T कितना होता है, A T square, A T into T कितना होता है भाई, ए टी स्क्वायर, एक टी यहाँ एक टी बाहर से आएगा, t into t, t square, A T square, ठीक। अब कुछ बच्चे करेंगे टू से टू कैंसिल कर देंगे, नहीं देखो ऐसे नहीं करते हैं, ठीक। टू से टू आप कैंसिल यहाँ नहीं कर सकते हो बच्चों, ठीक है। पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ इसको टू पार्ट्स में स्प्लिट करोगे, ठीक है। बात समझो, देखो आपने कभी पढ़ा होगा छोटी क्लास में four plus two divided by मान लो टू है, तो क्या ये टू से टू काट दोगे? नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है। पहले इसको टू पार्ट्स में स्प्लिट किया जाता है, यानी कि ये टू फोर को भी मिलेगा, टू को भी मिलेगा, यानी कि फोर अपॉन टू और प्लस टू अपॉन टू, ऐसे कर सकते हो। अब आप टू से टू कैंसिल कर दो, टू वन द टू, टू टू द फोर, ये चीज़ होती है, ठीक। मान लो कहीं लिखा है eight plus nine by two, ठीक, तो पहले इसको टू पार्ट्स में स्प्लिट किया करो, एट बाय टू और प्लस नाइन बाय टू। अब जिसको जिससे काटना हो काट दो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, ऐसे डायरेक्टली नहीं कर सकते हो आप, ओके। तो इस बात को भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, ओके स्टूडेंट्स। नाउ अब देखिए।
यहाँ पे आ जाइए, यही काम हम यहाँ पर करेंगे। ये टू को टू से कैंसिल नहीं करना है, पहले इसको टू पार्ट्स में स्प्लिट करेंगे। टू यू टी, ये देखिए two U T by two, यानी कि टू इस फर्स्ट टर्म को भी मिलेगा, फिर प्लस लगाएंगे और ए टी स्क्वायर के नीचे भी क्या जाएगा, टू जाएगा। So A T square by two हो गया। ओके स्टूडेंट्स, नाउ अब ध्यान दें बच्चे, अब टू से टू आपका कैंसिल हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, नाउ अब देखिए एस इज इक्वल्स टू ये हो जाएगा यू टी और प्लस, अब देखिए A T square by two. Okay students, ऐसा हो गया। नाउ अब देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, एस इज इक्वल्स टू ये वाला यू टी तो हमने ऐसे ही लिखा। एक बात आपको बताना चाहता हूँ, अगर आपके पास कभी भी ऐसा है एक्स बाय टू अपॉन में टू लिखा होता है तो इसका मतलब होता है हाफ ऑफ एक्स, ये मतलब होता है इसका हाफ ऑफ एक्स मतलब वन बाय टू एक्स, ठीक। मान लो आपके पास कहीं लिखा हुआ है M by two, M by two, तो पता है इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है हाफ ऑफ एम, यानी कि one by two of M. तो बताओ यू टी तो ऐसे ही कॉपी कर दिया और plus A T square by two का मतलब क्या हो जाएगा, half of A T square, ये सुनो हाफ ऑफ ए टी स्क्वायर, ठीक। तो इस तरीके से S is equals to U T plus half A T square हमने प्रूफ कर दिया। ये सेकंड इक्वेशन ऑफ motion है। Okay students, S is equals to U T plus half A T square. अब इतना नोट कर लीजिए। ओके स्टूडेंट्स, तो कैलकुलेशन मैंने आपको दिखा दी है, लैंग्वेज आप यहाँ से देख लोगे कैसे स्टार्ट करना है, और फाइनली जाकर आप एस का मतलब बता दोगे कि डिस्प्लेसमेंट है, और अगर स्ट्रेट लाइन में motion हो रहा है तो एस को आप डिस्टेंस भी बोल सकते हो। भाई स्ट्रेट लाइन में अगर motion होता है तो जो डिस्टेंस होता है वही तो मतलब स्ट्रेट लाइन में और डायरेक्शन भी ना चेंज हो। अगर बॉडी एक डायरेक्शन पॉइंट ए से बी की तरफ जा रही है, ठीक, तो जो डिस्टेंस होगा वही डिस्प्लेसमेंट होगा, ठीक। तो बहरहाल आप यहाँ पे एस को डिस्प्लेसमेंट बोल सकते हो, क्योंकि motion in straight line हो रहा है और वन डायरेक्शन हो रहा है, इन वन डायरेक्शन। यहाँ पर क्या कंडीशन है, motion in straight line and in one direction, motion in straight line and in and in one direction, and in one direction. इसलिए एक ही डायरेक्शन में motion हो रहा है, डायरेक्शन नहीं चेंज हो रही, इसलिए डिस्टेंस में बोल दूं इस क्वेश्चन में या डिस्प्लेसमेंट बोल दूं, बात क्या है, सेम है। डिस्प्लेसमेंट बोल दूं, बात क्या है, सेम है, दोनों सेम ही है, ठीक। बट आप यहाँ डिस्प्लेसमेंट ही लिखोगे एग्जाम में। U initial velocity, A acceleration है, टी के आपका टाइम है। तो इस तरीके से इसका पार्ट वन हमने कर लिया। इसका स्क्रीनशॉट ले लो या आप कॉपी में नोट कर लीजिए, इसको अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर लीजिए। इसके फ-, इसके पहले वाले क्वेश्चन में हमने फर्स्ट इक्वेशन ऑफ motion को ड्राइव किया था, ओके, कर लीजिए, कर लिया। चलिए अब इसमें देखते हैं बच्चों numerical part. Okay students, so numerical part क्या है इसका, पार्ट बी। पढ़िए क्वेश्चन, खुद से ट्राई करिए पार्ट बी, मैं तो आपको कर को दिख-, करके दिखाऊंगा ही बच्चों यहाँ पर। ओके चलिए आइए देखते हैं इसका पार्ट बी। नाउ स्टूडेंट्स, देखिए पार्ट बी में क्या बोला, a train starting from stationary position. Stationary position मतलब ट्रेन रेस्ट से स्टार्ट हो रही है। किससे? रेस्ट से। जब भी कोई बॉडी रेस्ट से स्टार्ट होती है तो उसकी इनिशियल वेलोसिटी you आपको लेना है 0 metre per second and moving with the uniform accelerations. Okay, इसका एक्सेलरेशन कैसा है? यूनिफॉर्म है। कह रहा है कि attains a speed of 36 kilometre per hour in 10 minutes. बात समझो, 10 मिनट्स यानी कि टाइम कितना दिया है? 10 मिनट। 10 मिनट के बाद अगर चेक करते हैं 10 मिनट, सबसे पहले आपकी जिम्मेदारी है कि इस मिनट को आप किसमें चेंज कर लो? सेकंड्स में। टाइम को सेकंड में रखोगे, याद रखना, ठीक। तो 10 मिनट्स यानी कि 10 इंटू सिक्सटी करोगे भाई, 1 मिनट में 60 सेकेंड, तो 10 मिनट में 10 इंटू सिक्सटी कितना हो जाएगा? 600 सेकेंड्स, ठीक है। तो टाइम आ गया 600 सेकेंड। और इसके बारे में सोचिए, कह रहा है, with uniform acceleration attains a speed of 36 kilometre per hour. कितनी स्पीड हो जाती है इसकी 10 मिनट के बाद? 36 किलोमीटर पर आवर, यानी कि इसकी फाइनल स्पीड दी हुई है, फाइनल स्पीड या फाइनल वेलोसिटी दी है वी, कितना दिया है? 36 किलोमीटर पर आवर। अब आपकी ये जिम्मेदारी है कि आप क्या करें, आप किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में चेंज कर लें। तो किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में कैसे चेंज करते हैं? शॉर्ट ट्रिक है इसका, 36, 36 स्टूडेंट्स किलोमीटर पर आवर को हम मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे। किससे? फाइव बाई एटीन से। तो ये आ जाएगा किसमें? मीटर पर सेकंड में आ जाएगा, ठीक। एटीन वन ज़ा एटीन, एटीन टू ज़ा और टू फाइव ज़ा टेन, लो कितना आ गया? 10 मीटर पर सेकंड। इस तरीके से आपकी जो फाइनल वेलोसिटी वो कितनी आ गई? 10 मीटर पर सेकंड। अब पूरा क्वेश्चन क्या बन गया, सुनिए, पूरा क्वेश्चन ये बन गया कि कोई बॉडी है वो स्टेशनरी पोजीशन से स्टार्ट होती है, मतलब रेस्ट से स्टार्ट होती है, तो उसका यू कितना है? 0 metre per second, initial velocity 0 metre per second है, टाइम कितना है? 600 सेकंड। 600 सेकंड के बाद उसकी वेलोसिटी कितनी हो जाती है? 10 मीटर पर सेकंड। वी की वैल्यू 10 मीटर पर सेकंड। सब कुछ ऐसा ही सिस्टम में आ गया, वेलोसिटी की यूनिट मीटर पर सेकंड, टाइम की सेकंड, समझ गए। तो आपका अगर एक्सेलरेशन उसने पूछा है, जो कि पूछा है, तो एक्सेलरेशन किसमें आएगा? मीटर पर सेकंड स्क्वायर में। पढ़ लीजिए क्वेश्चन, कह रहा find the acceleration. So acceleration क्या होता है? What is the definition of acceleration? Rate of change of velocity. Rate of change of velocity का मतलब क्या होता है? V minus U by T, है ना। Rate of change of velocity का मतलब change in velocity divided by time. और चेंज इन वेलोसिटी कैसे निकालते हैं? V minus you से, v minus you से डिवाइडेड बाय टाइम। वैल्यू रखिए, v की वैल्यू कितनी रखोगे? 10 माइनस यू की वैल्यू कितनी रखोगे? 0, है ना, डिवाइडेड बाय टाइम। टाइम कितना है बच्चों? 600, ठीक। तो यहाँ से आंसर आएगा 10 माइनस 0 तो कितना होता है? 10 और डिवाइडेड बाय 600, ठीक। ऐसा कुछ हमारे पास हो गया, एक जीरो से एक जीरो कट गया और यहाँ से आ गया वन बाय सिक्सटी। अब ध्यान दे बच्चे, इसको डेसिमल में आप लेके आओगे, ठीक। कैसे लेके आए सर डेसिमल में? आइए मैं आपको बताता हूँ डेसिमल में कैसे लेके आओगे। ये जो वन बाय सिक्सटी है इसको सॉल्व करना बहुत आसान है। देखिए कैसे, वन बाय सिक्सटी को आप सबसे पहले लिखो one by six into ten, ऐसा लिख लो, ठीक। अब सुनो, इसमें से वन बाय सिक्स को तो सॉल्व कर लो आप, ये वन बाय सिक्स को सॉल्व कर लो, जो आ जाएगा आंसर उसको टेन से डिवाइड कर देना क्योंकि नीचे टेन अभी बचा हुआ है, ठीक। तो सबसे पहले वन बाय सिक्स को सॉल्व करिए, यानी कि वन को सिक्स से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे, ठीक। सो वन को सिक्स से डिवाइड करते हैं, कहीं करते हैं, यहाँ कर लेते हैं। वन को हमें करना है सिक्स से डिवाइड। सो अब देखिए सिक्स का टेबल ऐसा पढ़ना है कि या तो वन आ जाए या तो वन से छोटा, तो वन तो आ नहीं रहा है, तो सिक्स जीरो ज़ा कितना होता है, जीरो, जो कि वन से छोटा है, तो वन माइनस जीरो वन। अब डेसिमल लगाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, सिक्स वन ज़ा कितना होता है सिक्स, टेन माइनस सिक्स क्या होता है फोर, डेसिमल के हेल्प से जीरो, सिक्स सिक्स ज़ा होता है थर्टी सिक्स, तो यहाँ आएगा थर्टी सिक्स, ठीक। अब कलर मैं चेंज कर लेता हूँ क्योंकि नीचे जगह अजीब सी है, ठीक। थर्टी सिक्स कितना हो जाएगा यहाँ पर, फोर हो जाएगा, ठीक। दिख रहा है वीडियो में? यस दिख रहा है। Forty minus thirty six four, decimal के हेल्प से जीरो लगा दोगे और फिर से सिक्स सिक्स का कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स फिर से। तो अगर आप इसको करके देखोगे तो आपको बार बार क्या मिलेगा, सिक्स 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 ऐसे ही मिलता जाएगा, ठीक है ना। तो हमने क्या करना है, इसको डेसिमल के थ्री प्लेस तक निकाल के राउंड ऑफ कर लेंगे, या डेसिमल के फोर प्लेस तक निकाल के इसको राउंड ऑफ कर लेंगे। बात समझो, हमने यहाँ पर ए की वैल्यू निकाली, वन बाय सिक्स कितना आया, zero point one six six six, decimal के फोर प्लेस तक निकाल लिया, कोई बात नहीं, ठीक। अब डिवाइडेड बाय में क्या है, टेन है। अब इसको थोड़ा राउंड ऑफ कर लो, कैसे राउंड ऑफ करोगे, जीरो पॉइंट वन सिक्स सिक्स। अब देखो सिक्स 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 रिपीटिंग है ना, बार बार आ रहा है, मैथ्स में आपने पढ़ा होगा, ठीक। तो लास्ट में क्या है, अगर हम इसको राउंड ऑफ करें, ये सिक्स है, सिक्स को हटाएंगे यहाँ से, तो सिक्स क्या है, फाइव से बड़ा नंबर है, इसलिए इसके आगे सुन लो, जब लास्ट वाले डिजिट को हटाते हैं, जब लास्ट वाले डिजिट को राउंड ऑफ करते हैं, हटाते हैं, तो क्या करते हैं, इसके पहले हम क्या करेंगे, वन ऐड करेंगे। कब, अगर लास्ट में जो नंबर है फाइव से बड़ा है, तो देखो लास्ट में नंबर क्या है, सिक्स, जो कि फाइव से बड़ा है, तो इसके प्रीवियस वाले डिजिट में हम वन ऐड कर देंगे, तो सिक्स प्लस वन सेवन, ये लीजिए। तो यहाँ कितना आ जाएगा, यहाँ कितना आ जाएगा, यहाँ आ जाएगा सेवन। समझ में आ गई बात, मैंने क्या किया, लास्ट वाली डिजिट सिक्स है उसको मैंने रिमूव किया, राउंड ऑफ किया, यहाँ से राउंड ऑफ करेंगे उसको हटाएंगे, तो लास्ट वाली डिजिट जब सिक्स, जब फाइव से बड़ी होती तो उसके प्रीवियस वाले में वन ऐड कर देते हैं, तो जीरो पॉइंट वन सिक्स सेवन आ जाएगा, ठीक। डिवाइडेड बाय क्या है, टेन है। अब ध्यान दो, टेन से जब डिवाइड करोगे तो टेन से डिवाइड करना आता है सबको, ये वाला पॉइंट वन प्लेस लेफ्ट में आ जाएगा, सो यहाँ से ये जीरो के पहले आ जाएगा, है ना, तो जीरो वन सिक्स सेवन और पॉइंट आ गया यहाँ। अब पॉइंट से पहले कोई डिजिट नहीं तो जीरो लिख दिया, ठीक। तो zero point zero one six seven metre per second square, तो ये बॉडी का क्या है, एक्सेलरेशन है। ओके स्टूडेंट्स, नोट कर लीजिए।